स्वागत है आपका। इन दो चेहरों को अब तक शायद किसी ने उस तरीके से नहीं जाना है। वो तमाम लोग जो ओशन गेट की बात कर रहे हैं, वो तमाम लोग जो टाइटन पनडुब्बी की बात कर रहे हैं, वो तमाम लोग जो टाइटैनिक को देखने गए पांच लोगों का जिक्र कर रहे हैं, लेकिन उन पांच लोगों में ये दो पिता पुत्र, यानी ये जो तस्वीर आपको दिख रही है ये हो सकती थी। एक तरफ जैसा मैंने कहा जे Bloom और दूसरी तरफ हो सकते थे उनके बेटे सीन Bloom. और इसकी कहानी आपको यह भी बताऊंगा कि कैसे इन दोनों ने अपनी जान बचाई और इन दोनों की जगह जो पाकिस्तानी बिजनेसमैन हैं उनके और उनके पुत्र की इस पूरी की पूरी घटना में जो ओशन गेट की तरफ से एक एक्सपेडिशन था जिसमें कहीं ना कहीं आपने देखा कि पांच लोग टाइटैनिक का जो तकरीबन 111 साल पुराना मलबा दबा पड़ा है, जो वो सिंक हो चुका है बिल्कुल अटलांटिक ओशन के सरफेस में, वहां पर जो सारी की सारी चीजें दबी हुई हैं उनको देखने गए थे। लेकिन इनके बारे में थोड़ा सा जानते हैं क्योंकि ये वो जे और सीन, क्या हुआ था, सबसे पहले इनके पास ये ऑफर आया था कि भाई आप जो है ना, आप आइए और इन सारी की सारी चीजों को देखिए और ये टिकट बाय कीजिए, जो कि तकरीबन भारतीय राशि के हिसाब से ढाई करोड़ रुपए की थी। अब जो स्टॉकटन रश थे, जो इस ओशन गेट कंपनी के सीईओ हैं, वो खुद एक एक्सपेरिमेंटल उन्होंने चार्टर फ्लाइट भी बना रखी थी। उन्होंने सिर्फ ओशन गेट वाली वो पनडुब्बी नहीं बनाई थी, उन्होंने चार्टर फ्लाइट भी बना रखी थी और उस चार्टर फ्लाइट के जरिए ही वो वेगस गए और वेगस में इन दोनों को कन्विंस करने की कोशिश की कि आप इस, हम इस यात्रा पर निकल रहे हैं। और ये पहली बार तो था नहीं, जैसा आपने अब तक जान लिया होगा, ये पहली बार नहीं था। खुद रश की पत्नी, जिनके ग्रेट ग्रैंडफादर और ग्रेट ग्रैंड मदर टाइटैनिक की उस यात्रा में जो कि 1914 में हुई थी, आ, आ, माफ कीजिएगा, जो कि 1912 का साल था, वहां पर जो सारी की सारी चीजें हुई थी, उन सारी की सारी यात्राओं में एक फर्स्ट क्लास पैसेंजर के रूप में थी उनके परदादा और दादी। वो खुद रश की पत्नी जो कि सीईओ थे, उनकी पत्नी दो बार इस पूरे के पूरे मलबे को, जो टाइटैनिक का मलबा है, इसको देखने दो बार जा चुकी थी। रश की खुद ये कोई पहली यात्रा नहीं थी, वो भी पहले होकर आ चुके थे। लेकिन जैसा मैंने कहा कि इन दोनों को जब ये पूरी की पूरी डील सील करने वो जाते हैं, तो फिर इन दोनों के खास तौर पर जो उनके बेटे हैं सीन, उनके जहन में कई सारे सवाल उठते हैं। उनके सवाल जो थे वो इस पनडुब्बी की संरचना को लेकर के थे, जिस तरीके से ये बनाई गई है, कार्बन फाइबर, टाइटेनियम, इन दोनों का जो कॉम्बिनेशन होता है, अमूमन तौर पर जो पनडुब्बियां बनती हैं वो इस तरीके से नहीं बनती और वो इस तरीके से काम भी नहीं करती। ये सारी की सारी चीजें, मतलब जो एक मैकेनिज्म था, जो बनाने का तरीका था, उन सारी की सारी चीजों को पीछे छोड़ा गया, कई चीजों को आगे लाया गया। इसको सस्ता बनाने के चक्कर में दावे हजार थे, दावे कई सारे थे कि भाई ये तेरह हजार फीट नीचे तक जा सकती है, लेकिन बारह हजार पांच सौ की जो डेप्थ थी वहीं पर जाकर ये पूरी तरीके से ब्लास्ट कर गई। इंप्लोजन जो शब्द होता है उसका मतलब होता है कि आप बाहर से नहीं फटी है कोई चीज, कोई चीज अंदर से फटी है। जैसे आप किसी बोतल से पूरी की पूरी हवा निकाल दो, उसके बाद देखो उसमें किस तरीके का ब्लास्ट होता है। शुरुआत से शुरू करते हैं, इस पूरी की पूरी कहानी को शुरुआत से शुरू करते हैं, क्योंकि ये एक ऐसा फैक्टर है जो इस पूरी की पूरी कहानी को एक नया एंगल देता है। और ये पिता पुत्र उस दिन से सिर्फ यही सोच रहे हैं कि अगर हमने हामी भर दी होती तो शायद पाकिस्तानी बिजनेसमैन और उनके बेटे की जगह हम दोनों की तस्वीरें इस वक्त पर इंटरनेट में वायरल हो रखी होती। चीजें कहां से शुरू होती हैं, मैं चाहता हूं कि आप इस कहानी को पूरी शुरुआत से समझिए। टाइटैनिक की यात्रा, वो पुरानी तस्वीर जो बड़ी विशालकाय है, जो बड़ी विहंगम है, जिसको आज से 111 साल पहले जब लोगों ने चलते हुए देखा तो ये दावे किए गए कि ये जहाज कभी नहीं डूबेगा। आपको पता होगा कि टाइटैनिक की कहानी ही यही है। दो कंपनीज जिनके बीच बहुत ज्यादा लड़ाई थी इस चीज को लेकर के कि भाई कौन सी कंपनी बाजी मारेगी। इस शिप का आइडिया आता है, इस शिप को इस तरीके से बिल्ड किया जाता है कि एक ऐसा शिप निकला है जो कभी नहीं डूबेगा। और ये शिप निकला कहां से था? इस शिप की अगर आप यात्रा देखोगे तो आपको चीजें समझ आएंगी कि शिप की यात्रा जो है वो यहां से थी। साउथहैम्पटन, साउथहैम्पटन का एक पोर्ट पड़ता है जो इंग्लैंड में भी है, खासतौर पर अगर आप उसे उस तरीके से देखेंगे तो। यहां पर अगर आप सारी की सारी चीजों को देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि कैसे जो है ये पूरा का पूरा जो एरिया है, यहां से अगर आप ये लंदन में कहीं साउथहैम्पटन है और इस साउथहैम्पटन को अगर आप देखोगे तो फिर आपको पता चलेगा कि यहां से ये सारी की सारी यात्रा जो है वो शुरू होती है और इस यात्रा को पहुंचना होता है न्यूयॉर्क। आज का तो आप ये न्यू फाउंडलैंड देख रहे हैं ना, दरअसल यहीं से ये जो टाइटन की जो कवायद हुई थी ना, ये यहीं से हुई थी। मतलब कुल मिलाकर के ये एक आठ घंटे की यात्रा थी, आठ घंटे की यात्रा जिसमें आपको दो घंटे जाने में लगने थे और दो घंटे आने में लगने थे। दो घंटे जाने आने में लगने थे, चार घंटे आपको वो मलबा दिखाया जाता, वो जो, आ, जो पूरा का पूरा टाइटैनिक का हिस्सा है, जिसको मैं आगे तस्वीरों के जरिए भी आपको दिखाऊंगा, उस हिस्से को दिखाने के लिए चार घंटे लगने थे आपको। तो ये यात्रा जो टाइटैनिक की यात्रा थी वो साउथहैम्पटन से शुरू होती है पोर्ट से, और न्यूयॉर्क इसे पहुंचना था, लेकिन नहीं पहुंच पाती है। वो कहानी आपको सारी की सारी पता है। वापस आते हैं, ये दरअसल किस मलबे को देखने गए थे उसकी भी तस्वीरें आपको दिखाता हूं, जिसको लेकर के इंटरनेट पर अगर आप देखोगे तो इन मलबों को लेकर के जो सबसे पहली ऑफिशियल जानकारी मिली थी, ये तस्वीर 1985, 1985, आज से बहुत पहले की बात नहीं है, लेकिन 1985 में दरअसल दुनिया को पहली बार वास्तविक तौर पर, ऑफिशियल तौर पर यह पता चला कि भाई ये जो पूरा का पूरा मलबा है ये टाइटैनिक का मलबा है। 1985 में इसकी बात सामने निकलकर आती है और उसके बाद से ये जो यात्राएं हैं ये जो शौक है, जिसे हम कहते हैं कि भाई आप दो दो ढाई ढाई करोड़ रुपए खर्च कर रहे हो, सवा दो करोड़ रुपए खर्च कर रहे हो सिर्फ इस यात्रा के लिए जाने के लिए, इसमें कोई दिक्कत नहीं है अनटिल अनलेस आपकी सिक्योरिटी से कहीं कोई छेड़खानी ना करे। टाइटैनिक के फिल्म के जो डायरेक्टर थे वो भी कई बार देखने के लिए गए थे, लेकिन उन्होंने कभी भी इसको एक बिजनेस का प्रायोजन नहीं बनाया, दूसरों की सुरक्षा के साथ कभी खिलवाड़ नहीं किया। तो ये एक सबसे जरूरी फैक्टर है। आगे बढ़िए, तस्वीरों में जब हम आगे चलते हैं तो हमें कुछ और अन्य बातें पता चलती हैं। ये अलग-अलग तस्वीरें हैं उसकी, और आगे चलेंगे अगर हम तो हमें नई चीजें कुछ पता चलेंगी, क्योंकि इन सारी की सारी तस्वीरों से आपको कहीं ना कहीं उस घटना के बारे में पता चलेगा। और आगे इसके आगे चलते हैं, ये 12,500 जो मैंने आंकड़ा आप लोगों के सामने रखा था कि ओशन गेट को लेकर के ये दावा किया जा रहा था कि ये जो 12,500 का जो आंकड़ा है वहां तक भी ये नहीं सफल रह पाई, ये पनडुब्बी वहां तक भी सफल नहीं रह पाई। आगे बढ़िए, इसमें अगर हम देखें तो ये सारे के सारे नाम हैं जिनको लेकर के आपको सारी की सारी जानकारी ऑलरेडी है, लेकिन इसमें मैं आपको एक दो चीजें बताना चाहता हूं। सीईओ स्टॉकटन रश, इनके बारे में आपको सारी की सारी चीजें पता है। दरअसल इनसे जब पहली बार पूछा गया था ना इस चीज के बारे में कि ये टाइटैनिक की सनक क्यों है, ये जिद क्यों है, टाइटैनिक को लेकर ये प्यार क्यों है, तो एक लेख का जिक्र करते हैं। कहते हैं एक लेख पढ़ा था मैंने, उस लेख में यह लिखा था कि दुनिया के जो तीन सबसे पॉपुलर शब्द है ना, मतलब दुनिया में ऐसे तीन शब्द जिनके बारे में आप किसी से भी पूछ लीजिए, सबसे ज्यादा तीन सुने हुए शब्द पूरी दुनिया में ये हैं। मैं आपको बताता हूं वो तीन शब्द कौन से हैं। पहला शब्द है, और ये पॉपुलैरिटी के हिसाब से नहीं है, ये ऐसा नहीं है कि ये शब्द सबसे ज्यादा सुना गया ये शब्द उसके बाद ये, बस जो तीन सबसे, इसको आप किसी भी ऑर्डर में लिख सकते हैं। सबसे बड़ा शब्द है जो सबसे ज्यादा सुना गया, मतलब जो तीन सबसे ज्यादा सुना गया, सबसे पहला शब्द है कोका कोला। अगर दुनिया में आप कोका कोला बोलेंगे ना, तो चाहे आप किसी चाइनीज को बोले, चाहे आप किसी कोरियन को बोले, जापानीज को बोले, एशिया पैसिफिक में कहीं बोले, गल्फ में कहीं बोले, यूरोप में कहीं बोले, अमेरिका में कहीं बोले, कैरेबियन में कहीं बोले, साउथ अमेरिका में कहीं बोले, आर्टिक अटलांटिक कहीं पर भी कुछ बोले, कोका कोला दुनिया समझती है। दूसरा शब्द है गॉड, भगवान, ईश्वर, अल्लाह, सबको गॉड शब्द को दुनिया समझती है। तीसरा शब्द जानते हैं पता है क्या है? तीसरा शब्द है टाइटैनिक। कहते हैं यहीं से सनक शुरू हुई। दुनिया के तीन सबसे ज्यादा सुने जाने वाले शब्द, जिसमें कोका कोला, गॉड और टाइटैनिक। जैसा मैंने कहा, इनका ये रैंडम किसी भी ऑर्डर पे आप लिख सकते हो। टाइटैनिक मैंने सबसे आखिर में इसलिए लिखा क्योंकि मुझे टाइटैनिक पर ही आपसे जानकारी, आपको जानकारी देनी है। गॉड और कोका कोला के बाद अगर दुनिया किसी तीसरे शब्द को सबसे ज्यादा जानती है तो वो टाइटैनिक है।
अब इस शब्द की जो सनक थी वो स्टॉकटन रश, और इसके पीछे का एक और इतिहास जो मैंने आपको पहले ही बताया कि इनकी पत्नी के परदादा और परदादी उस टाइटैनिक के जहाज में 1912 में जो चला था उसके फर्स्ट क्लास पैसेंजर्स थे। तो ये दोनों चीजें समाहित हो गई। इनके बारे में आप जानते हैं, शहजादा दाऊद पाकिस्तान, वैसे पाकिस्तान से मूल रूप से, लेकिन यहां पर थे और ये इनके बेटे। कहते हैं इनको भी जाने का कोई मन नहीं था, लेकिन पिता को फादर्स डे के रूप में आ, मना नहीं कर पाए। उनका दबाव था और उनका एक डर था जिसकी वजह से मना नहीं कर पाए। लेकिन आ, उनकी चाची ने इसके बाद खुलासा किया था कि भाई जो शहजादा सुलेमान दाऊद हैं वो जाना नहीं चाह रहे थे, उनको डर था इस चीज का कि क्या होगा क्या नहीं होगा। इसके बाद एक नाम है पॉल हेनरी। ये अलग अलग जगह जा चुके थे और इनकी कहानी सबको पता है। इनको आप जानते हैं क्या? हेमिश हार्डिंग। कौन है हेमिश हार्डिंग? हेमिश हार्डिंग इस इन पांच लोगों में तो थे, लेकिन हेमिश हार्डिंग दरअसल वो शख्स भी है जिन्होंने अफ्रीका से वो जो टाइगर्स आए थे ना, उनको लाने में मदद की थी। जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के साथ आपने तस्वीरें देखी थी, हेमिश हार्डिंग दरअसल उस उस वहां पर भी एक सहायक थे और इनका एक परिचय वहां से भी जुड़ता है, सिर्फ इतनी सी चीजों से नहीं है। तो अब आप लोगों को अगर इन पांच लोगों के बारे में सही तरीके से जानकारी मिल गई है तो आगे बढ़ते हैं और आगे देखते हैं कि चीजें किस तरीके से और ज्यादा खुलती चली गई इस पूरी की पूरी डिटेलिंग में, क्योंकि ये जानना सबसे ज्यादा जरूरी है। अगली तस्वीर, अब इसमें अगर आप देखोगे तो चीजें जो हैं जिस तरीके से आगे बढ़ी, उसमें जैसा मैंने कहा कि ये सारी की सारी चीजें जो हैं वो यहां पर आकर पहुंचती हैं कि इनको जो है वो आखिर में यहां पहुंचना होता है। लेकिन जैसा मैंने कहा कि यहां पहुंचने से पहले, यहां पहुंचने से ठीक पहले अगर आप देखोगे और स्टॉकटन रश की तस्वीर अगर आप देखोगे तो आपको साफ तौर पर पता चलेगा कि ये कहानी कैसे बुनी गई और इसको जब मना किया गया, जो एक तरीके से अगर आप देखोगे विल्सन बंधु पिता पुत्र ने इसे जिस तरीके से मना किया गया, तो आपको वो सारी की सारी कहानी समझ आएगी, क्योंकि इस आदमी की महत्वाकांक्षाएं जो थी वो बहुत ज्यादा थी और इस वजह से इन दोनों ने मना करा। रिस्क बहुत ज्यादा लेते थे। ये एक तरीके से अगर आप देखोगे तो सीन ने अपनी बातों में कहा है कि मुझे इस आदमी में रिस्क लेने की जो कैपेसिटी थी ना वो बहुत ज्यादा थी। वो कई बार अच्छी भी होती है लेकिन कई बार नुकसानदायक हो जाती है, और इतनी नुकसानदायक हो जाए कि आपकी जान ले ले तो इससे बड़ा और कुछ नहीं हो सकता। तो ये सारी की सारी चीजें थी जो कहीं ना कहीं अब तक खुलकर सामने निकलकर नहीं आई थी। खासतौर पर ये पिता पुत्र जिनकी कहानी ये थी कि स्टॉकटन रश ने इन्हें सबसे पहले अप्रोच किया था, उसके बाद वो गया, लेकिन यहां से जब इनकार हुआ कुछ हफ्ते पहले मना कर दिया जाता है और इसके पीछे सीन ही रहते हैं। उन्होंने कहा सिक्योरिटी के लिहाज से कॉम्प्रोमाइज है और बहुत सारी चीजें ऐसी हैं जो सवाल खड़े करती हैं। यहीं से इन दोनों की जान बच पाई। बाकी as they say rest is history. फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, बाकी जानकारियां आपको लगातार मिल ही रही हैं, खबरें लगातार आपको मिल ही रही हैं। धन्यवाद।